आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ Classes के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, उनतीस लाख रुपए की पेनल्टी लगा दी और बिना बात के डिपार्टमेंट ने एक ऑर्डर इशू करा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं डीआरसी जीरो सेवन, और इस डीआरसी जीरो सेवन में तेरह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को ये ऑर्डर इशू हुआ था और इसमें यहाँ पर देखिए उनतीस लाख रुपए की पेनल्टी है। टैक्स कुछ भी नहीं मांगा, इंटरेस्ट कुछ भी नहीं मांगा, सिर्फ और सिर्फ उनतीस लाख रुपए की पेनल्टी मांग ली। अब बात यह है कि ये जो ऑर्डर इशू किया गया है अंडर सेक्शन 74, क्या ये सही है या गलत है, हम इस वीडियो में इसकी चर्चा करेंगे। अगर आपके पास ऐसा कोई ऑर्डर, ऐसा कोई नोटिस आता है जो आपको देखने पर लगता है ये गलत है, तो आप हमें शेयर कर सकते हैं, हम उसके ऊपर भी वीडियो बनाएंगे। अब यहाँ पर कमाल की बात यह है कि जब ये डीआरसी जीरो सेवन उनतीस लाख रुपए का इशू हुआ तो हमारे क्लाइंट के होश उड़ गए। उसने कहा भाई पता नहीं है उनतीस लाख रुपए की पेनल्टी कैसे आ गई। हमने क्या करा, हमने इसका लॉगिन करा, लॉगिन करके हमने चेक करा कि क्या पता भैया इसका कोई नोटिस आया हो या इसकी कोई समरी डाली हो उन्होंने। तो जब हम लॉगिन कर कर चेक कर रहे हैं, ना तो इस उनतीस लाख का कोई नोटिस इशू कर रखा है उन्होंने, ठीक है ना, ना ही कोई डिटेल डाल रखी है। तो भैया ये उनतीस लाख रुपए की जो ऑर्डर इशू हुआ है पेनल्टी का, ये जमा करें या ना करें। जब हमने इसकी जांच पड़ताल करी तो यहाँ पर लिखा हुआ है इशू इन्वॉल्व रॉन्ग सप्लाई। बस इन्होंने दो शब्द लिख दिए, रॉन्ग सप्लाई। अरे भैया ये तो हमें बता दो कि ये जो आप रॉन्ग सप्लाई कह रहे हो ये किस बात की रॉन्ग सप्लाई है। सर क्यों कह दे, क्यों बता दे? भैया हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सेक्शन 75, सेक्शन 75 का सबसेक्शन 6, सेक्शन 75 का सबसेक्शन 6 ये कहता है the proper officer in his order shall set out the relevant facts and the basis of his decision. जब भी कोई प्रॉपर ऑफिसर अपना ऑर्डर इशू करेगा तो वो हमें रेलिवेंट फैक्ट्स बताएगा और जिस बेस पर उसने डिसीजन लिया है वो बताएगा। ऐसा हमारा सेक्शन 75 कहता है, जो कि हमारा बिलोंग करता है किससे, general provision relating to determination of tax. मतलब कि ये एक जर्नल बात है जो आपको फॉलो करनी चाहिए। ये हम अपनी Pen Drive classes में बताते हैं सेक्शन 75 के बारे में। अगर किसी ने अभी तक Pen Drive classes परचेज नहीं करी है तो अभी कई लोगों ने रिक्वेस्ट करा था कि सर कोविड नाइनटीन का डिस्काउंट दे दीजिए, तो ये कोविड नाइनटीन का डिस्काउंट चल रहा है कब तक, इकतीस मई तक। तो अगर आप Pen Drive classes परचेज करना चाहते हैं तो आप परचेज कर लीजिए, अभी बहुत ही कम पैसों में मिल रही है, जिससे आप पूरा कोर्स समझ सके। चलिए हम आगे की बात करते हैं। तो जब इन्होंने सेक्शन 75(6 का वॉयलेशन करा और हमें पूरी डिटेल नहीं दी, अब हमें क्या करना है भैया? पहली बात तो समझ लो, इस तरह के जो ऑर्डर आते हैं आपको अपील तो फाइल करनी ही पड़ेगी।
और जब आप अपील फाइल करोगे तो अपील में इस पॉइंट को लिखोगे कि सर जो डिपार्टमेंट ने ऑर्डर इशू करा उसमें सेक्शन 75(6 का वायलेशन करा है, हमें पूरी डिटेल नहीं दी, लेकिन अब क्या करें सर, पूरी डिटेल इसकी कहाँ से लाए? तो भैया इसकी पूरी डिटेल लाने के लिए पहला तरीका तो क्या करना है आपको, इस क्लाइंट की जो रजिस्टर्ड मेल है उसे चेक करना है। उस मेल पर कुछ ना कुछ नोटिस या कुछ ना कुछ समरी आई होगी, उसके बेसिस पर आपको डिसाइड करना है। सर अगर वहां पर कोई मेल नहीं आई तब क्या करना है? तो भैया तब क्या करना है आपको, आप क्या करें, एक इसकी क्या करें, सर्टिफाइड कॉपी मंगाए। अब जब ये सर्टिफाइड कॉपी आप मंगाएंगे तो सर्टिफाइड कॉपी में पूरी की पूरी आपको डिटेल्ड ऑर्डर आएगा कि भाई ये ऑर्डर हमने किस बेस पे करा है। सर सर्टिफाइड कॉपी कैसे मंगाएंगे? भैया जिस डिपार्टमेंट से ये ऑर्डर इशू हुआ है वहां पर आप रिटर्न एप्लीकेशन आप दे कि भैया हमारे को अपील फाइल करनी है, और अपील के अंदर जो हमारे अपील के रूल्स है वो ये कहते हैं आपको सर्टिफाइड कॉपी लगानी पड़ेगी। तो सर्टिफाइड कॉपी के लिए सर्टिफाइड कॉपी के लिए आप एक एप्लीकेशन दो, और एप्लीकेशन देने के बाद वहां पर बीस रुपए पचास रुपए की एक रिवेन्यू स्टैंप लगती है, उसके बाद आप वो सर्टिफाइड कॉपी वहां से इशू करा लो, जिससे कि आपको ये पता लग जाए कि भैया इसके अंदर होगा क्या, तब आप इसकी अपील फाइल करें, क्योंकि ये उनतीस लाख रुपए की पेनल्टी है, कोई छोटा मोटा अमाउंट नहीं है। और अगर आप भी चाहते हैं इस तरह की अपील फाइल करना तो आप हमारा कोर्स परचेज कर सकते हैं, हम उसमें अपील फाइलिंग की भी जानकारी देते हैं। और हाँ जी, इस संडे आप तैयार रहना, इस संडे हमारा टॉपिक रहेगा चार बजे से सात बजे का, बिल्कुल नया टॉपिक है, पहले कभी नहीं पढ़ाया ऐसा topic, administration of GST law. तो जो ये नोटिस आ रहे हैं, जो ये हमारे को ऑर्डर आ रहे हैं, क्या इनका रिप्लाई कैसे करे, सही क्या ढंग है, सही ऑफिसर ने ऑर्डर पास करा है या नहीं, सेंटर की जगह स्टेट वाले ने कर दिया, स्टेट की जगह सेंटर वाले ने कर दिया, उसकी सारी चर्चा हम करेंगे। तो अगर किसी ने इस वेबिनार में अभी तक अपने आप को रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो बहुत कम सीटें हैं, तो अपने आप को रजिस्ट्रेशन करा ले। इसमें हम जो GST काउंसिल की मीटिंग होने वाली 28 मई को, उसका भी डिस्कशन करेंगे। सर मैगजीन इस बार फिजिकल मैगजीन हमें नहीं मिली, भाई उसके लिए मैं हाथ जोड़ के शर्मिंदा हूँ कि आपको फिजिकल मैगजीन नहीं दे पाए, क्योंकि प्रिंटिंग प्रेस बनती। लेकिन मैगजीन वालों ध्यान रखो, जिन्होंने अभी तक मैगजीन नहीं ली है तो कोविड का डिस्काउंट उनके लिए भी है। आप लोग कहते रहते थे डिस्काउंट दो डिस्काउंट दो, तो 25 मई से लेकर 31 मई तक है, लेकिन ये शुरू के 100 रजिस्ट्रेशन तक है, ठीक है। तो अगर किसी को मैगजीन लेनी है तो मैगजीन ले लीजिएगा।
आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना कि भैया जो ये ऑर्डर पास किया गया है डीआरसी जीरो सेवन, क्या ये सही है या गलत है, क्या इन्हें यहाँ पर पूरी डिटेल देनी चाहिए थी या नहीं देनी चाहिए थी, क्योंकि अपील तो हम इसमें जरूर करेंगे, लेकिन अपील करने से पहले हमें थोड़े से फैक्ट्स को पता करना पड़ेगा। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि क्या इस तरह के नोटिस आपको भी आए हैं। आप वीडियो देख रहे हैं लॉकडाउन के अंदर, आप स्वस्थ रहिए। हमारी वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद करते हैं। Thank you for watching.